क char ancient I hope you all line आगे और आज़ाज में हम इसा किञ्ड़कर साइब कर तर व्हां मैंने लींग के टॉժिक को स्टार्ट किया था और अपना second unit का next topic start करते है sex determination right तो चलिए लिंग निर्धारण जिसे हिंदी में कहते है sex determination कैसे होता है या क्या होता है इसके बारे हम जनर देख लेते हैं तो establishment of sex through the differential development in the individual establishment of sex मतलब लिंग का निर्धारण होना establishment होना किसी भी इंडियर जैसे अब आपको पता है कि zygote कहां बन रहा है uterus के अंदर उसकी development चल रही है zygote जो initiation होता है वो होता है फिलोपिन ट्यूब के अंदर female के अंदर जो ovary है जो उसका reproductive organ उसमें जो फिलोपिन ट्यूब है वहाँ पर उसका क्या होता है fertilization यानी initiation होता है मतलब sperm और ovum एक दूसरे को fuse करते हैं और उसके बाद उसकी implantation होती है उस zygote की कहां पर uterus के अंदर ठीक है और दीरे दीरे वह उसकी development start हो जाती है और उस development के दौरान ही उसके अंदर sex determination होता है link का निल्धान की मतलब वो कल को जाके वो zygote male body में convert होगा या female body में convert होगा परिवर्थित होगा तो वो कहता है उस sex की establishment यानी link का निल्धान कैसे हो है इंडिवेजल के अंदर कब at the early stage of life जीवन के प्रारंभिक अवस्था के दौरान प्रारंभिक अवस्था के दौरान प्रारंभिक अवस्था को जब भूणिय परिवर्धन चल रहा है embryonical developmental जब चल रहा है उस समय उसके अंदर कौन सा development चलता है differential मिल्द है विविद वाला जो उसको एक दूसरे से भिविन भिन कर रहा है early stage of the life is called sex determination क्या बोल रहा है कि sex का establishment, sex का निर्धारन होना, sex का स्थापना होनी, मतलब कि जो link कौन सा बनेगा मतलब कि वो male बनेगी या female बनेगा through the differential development वो कैसे होता है, किस के दौरा होता है, differential development के दौरा होता है, भिवेदन प अंदर, कब at the early stage of the life, जीवन के प्रांविक अवस्था में और इस चीज को, इस process को, प्रक्रिया को हम क्या कहते है, sex determination, कहता है on the basis of fertilization, three type कहता है, जो sex determination है, जो आपका link निर्धारन है, वो हम initiation के आधार पर उसको हम तीन भागों में बाढ़ सकते हैं, जो link निर्धारन है, जो sex determination है, उसको हम initiation, यानि fertilization के basis पर, आधार पर, तीन भागों में बाढ़ सकते हैं, कितने भागों में बाढ़ सकते हैं, तीन भागों में बाढ़ सकते हैं, पहला भाग है हमारा progenic type, दूसरा प्रकार है, हमारा sin gamic type, और तीसरा हमारा प्रकार है type है, epigamic type, तो देख ल टाइब का sex determination या प्रोगैमिक प्रकार का जो आपका link निर्धारन है उसमें link का निर्धारन हमें कब पता लग जाता है before the fertilization fertilization से पहले ही हम जान जाते हैं कि वो body male बनेगी या फिमेल बनेगी इस प्रकार का निर्धारन जब आपको fertilization initiation से पहले ही पता चल जाए sex का determination हो जाए D-E-T-E-R-M-I-N-E-D Determined, sex determined मतला sex का निर्धारन पहले ही हो जाना कब पहले बिफोर fertilization और यह देखने को कहा मिलता है example है drawn in the honeybee honeybee के अंदर जो drawns होते है अब आपको पता है honeybee है जो मदमक्षी होती है उसमें अलग-अलग labor के अधार पर शिरम के अधार पर उसमें अलग-अलग वर्गी करण दिया होता है जिसमें वर्गर अलग होते है ना king अलग होते है QN अलग होती है तो जो drawn है किसके honeybee के अंदर जो drawn होते उन में अनकी जो लिंग निधरण just या फिमेयल बनेंगी वो पहले ही निधरण बनेंगी उगला type है this week these next week most of the plant यह कभ सधे Mahes में बनेंगे फिमेयल और अधिकतर प्लांट और एनिमल्स में देखने को मिलता है, मतलब सिंगेमी, इनके अंदर देखने को मिलती है, उसके बाद, एपिगेमी कौन से होते है, आफटर दा फर्टिलाइशन, फीमेल हनी बी, वो कहता है, एपिगेमिक, वो प्रकार है, सेक्स डिटिमिनेशन का, जब हमें लिंग फीमेल का सेक्स डिटिमिनेशन तो जैसे फर्टिलाइशन होगा, अब आपको पता है कि अगर जो स्पर्म है, वो क्या लेकर आया है, एक्स वाई क्रोमोसोम लेकर आया है, तो एक्स वाई क्रोमोसोम लाते ही क्या होगा, अगर एक्स वाई क्रोमोसोम है है, मतलब य अगर same gamic type का sex determination होता है लेकिन एक होता है last वाला epigamic जिसमें क्या होता है fertilization के बाद जाके पता चलेगा कि वो क्या बनेगा male बनेगा female यह ऐसा example है honey bee female honey bee अब आगे देखते हैं कि कैसे sex determination की जो mechanism वो कैसे होता है mechanism of the sex determination लिंग नेधान की क्रिया वीदी कैसे होती है तो पहला होता है पहला system है number one allosomic determination of sex allosomic determination of sex क्या होता है क्रोमोसोम हमारी बॉड़ी में उस क्रोमोसोम जो होते हैं दो टाइप की होते हैं पहले होते हैं autosome और somatic chromosome और दूसरे होते हैं allosome और allosomic determination of sex यह जो आपने जो नाम दिया वो की सधार पर दिया है type of chromosome क्या होता है कि chromosome दो टाइप की होते हैं एक होते हैं somatic chromosome दूसरे होते हैं sex chromosome एक होते हैं somatic chromosome एक होते हैं sex chromosome somatic chromosome को हम autosome भी कहते हैं और sex chromosome को हम allosome और sex chromosome को हम allosome भी कहते हैं हाई domosomes और aysams हों भी ख सहते हैं autosome somatic chromosome sex chromosome UH जो somatic chromosome होते हैं उनका काम होता है regulate the somatic correcteur उनका अब आपको पता है हमारे शरीरव में दो ही कोशिका मिलती है काईखोशिका और जनन कोशिका, काई कोशिका और जनन कोशिका, काई कोशिका यानि सुमेटिक सेल का काम है, शेरीर की बाकी सरचना का तयार करना, वो लिंग निधारण में काम नहीं करेगी, लेकिन जो सेक्स क्रोमोसोम से होते हैं, उनका काम है, सेक्स की डेटर्मिनेशन करना, सेक्स क्रोमोस परोटीन बनाएंगी, सारा कुछ, वो सारे के सारे genes कहां है, somatic chromosome के अंदर हमला हर एक cell जो हमारी body की, जितनी cell आप देख रहे हो, germ cells को छओडके, उनके अंदर जो भी chromosome है, somatic chromosome है वो, और वो सब जानता है कि cell कैसे बनानी है पूरी बॉर्डी की चाहिए वो नाखुन की है चाहिए वो आपके nails है, hairs है, tongue है कुछ भी, लेकिन दूसरे जो है sex chromosome, sex chromosome आपको उन cells में मिलेंगे जिनका काम क्या है associate with the sex determination, जिनका संबंध है sex determination से sex determination यानि कि वो लिंक का निर्धारण करेंगे बात क्लियर होगी तरह था, allosome and heterosome allosomes और heterosomes given by the Montgomeris Montgomeri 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 ने ये दोनो terms दी थी, allosome और heterosome allosome और heterosome और उसके अलावा जो sex chromosome में उसकी discovery Mac clung ने की थी M-C-C-L-U-N-G Mac clung ने दी थी और उन्होंनों कहा किस के अंदर दिखा था था, gross hopper के अंदर और जो X chromosome में उसकी discovery hanging ने की थी, किस के अंदर की थी X body के अंदर ये, याद रखना ये X body female के अंदर ही मिलती है हमेशे जो sex chromosome में उसकी discovery Mac clung ने की थी, gross hopper के अंदर और जो X chromosome में वो hanking ने discovery की थी और X body और ये जो X bodies होती है जो female के अंदर मिलती है, ठीक है female की cells के अंदर याद रखने वाली बात है तो वो कहता है तो बात समझागी कि हमारे पास क्या हुआ जो फस्स जो था वो Allosomic Determination of Sex था जिसमें जो क्रोमोसोम के अधार पर बाटा गया यानि की क्रोमोसोम दो टाइप की होता है Somatic और Sex क्रोमोसोम जो Somatic क्रोमोसोम होता है, उनके काम होता है Somatic coriecator के ओपर नियंतरित्र रखना मतलब जितने भी काइक जो हमारी विशेशता होता है क्नाइक सैल की हमारे स्टरीव में दो तरिके के सैल काइक कोशिका और General कोशिका Soatic cell और Jarm Cells जो काईक कोशिका है Somatic bred agora का का काय क्या कैसे क्या विशेशता है तो वो सारी जो उन चीजों के ऊपर नें तर्ड किसका होगा स्मेटिक क्रोमोसोम का और सेक्स क्रोमोसोम क्या काम है associated with the sex determination इतनी बात क्लियर होगी इसके अलावा कहा था Wilson and Stephen Wilson और Stephen ने सबसे पहले chromosomal theory दी जिसे हम sex determination कहते हैं Wilson और Stephen ने सबसे पहले Chromosomal Theory दी जिसे हम Sex Determination कहते हैं इतनी बात क्लिए होगी इतनी बात समझ आगी आपको चलिए First Point करते हम Number 1 आगया हमारा XX and XY Type और Ligacious Type Ligacious Type XX और XY Type और Ligacious Type क्या होता है इता है First Observed Wilson and Stephen सबसे पहले Wilson और Stephen ने ये XX, XY Type जो टाइप होता है प्रकार होता है धुन्डा और किस के अदर ढूंडा Ligacious Insect के अंदर Ligacious Insect के अंदर इतनी बात क्लिर होगी Ligacious Insect के अंदर ढूंडा क्या देखा सबसे पहले आए कि आपका XX, Female होती है और XY Male तो क्याता है In This Type Sex Determination यानी फीमेल बात चल रही है, XX chromosome है, in this type, sex determination यानि female is homo gametic, कैसी है वो homo gametic, XX female का मतलब क्या है, वो कैसी है, homo gametic है, that is produce one type of gamete, homo gametic मतलब एक ही hetero word आता है, तो वो उता है, जिसमें भिन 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 प्रकार की चीज़ें हो, homo का मतलब जहां पर सब सेम है, तो सेम का मतलब क्या है, क्याता ह अगर आप XX female की बात कर रहे हो, तो इस प्रकार जो sex determination जो female होगी, जो link धरन होगा, link नहीं धरन होगा, वो कैसा होगा, homo gametic है, यानि कि जो XX, यह female के अंदर तो XX ही होता है, जब यह कोई gamete बनाएगी, तो उसका gamete कैसा होगा, एक ही प्रकार का gamete होगा, मतलब आप कितने भी gamete बनाएगी, सब एक ही type के बनेगे, तो one type of gamete, बात clear होगी, इतनी बार समझ आगी आपको, आगे देखते हैं, कि तो 2A plus XX female, 2A plus XX female, तो gamete जो बनेगे, वो बनेगा, AX और A plus X, AX और A plus X, वो काता है, जो male है, male कैसा है, male is a heterogametic, क्यों होता है heterogametic, क्योंकि आपको प तो उसके gamete का बनेगा, एक बनेगा X, दूसरा बनेगा Y, तो heterogametic क्यों है, क्यों है, क्योंकि produce the two type of gamete, वो दो तरीकी का gamete बनाता है, तो 2A plus XY giving you gamete, A plus X और A plus Y, A plus X और A plus Y, इतनी बार समझ आगी, यहाँ क्यों हो रहा था है, यहाँ उसने बोला कि female, तो A की type का gamete बनात चलिए आगे देखते है, क्याता है, in male X chromosome containing gamete called the gyrosperm,ешь eine male के अदर आपास X chromosome है, containing gamete, उसने अपने अदर gamete रखा है, उसको क्या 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 एं गाइनो स्परम, क्या बोलते है गाइनो स्परम, और Y chromosome है, उसका जो gamete है, वो क्या क्या такой है, Ärndrosperm बात समझ जागी मेल में जो X-Chromosome है और उसके दोरा जो gamete बनेगा उसे कहते है गाइनो-spum और जो Y-Chromosome उसके बात जो gamete है उसे कहते है ENDOSPUM, क्या बोलते हैं X-Chromosome, मेल की बात कर रहे हैं मेल के अंदर जो X-Chromosome है नर के अंदर जो X-Chromosome है उसके दोरा जो gamete contain किया जाएगा रखा जाएगा या बनाया जाएगा वो कहलाता है गाइनो स्पर्म और वाई क्रोमो स्पर्म के दोरा एंडो स्पर्म इतनी बात clear होगी चलिए अब हमारा next viewpoint आ गया XY female और XX male या इसके कहते है sex determination female heterogametic अब यहां देखर हो यहां पर XX condition नहीं है जो हमने पीछे पड़ी जो एक नॉर्मल humans के अंदर देखा जाता है combination यह XY female इस प्रकार का जो combination होगा जिसमें XY female होगी उसमें जो sex determination आप लिंग धारन जो करोगे female के अंदर वो कैसी होगी heterogametic होगी मतलब वो दो टाइप के that is produced two type of the gamity यानि वो दो प्रकार के युगमग को बना सकती है male is homogametic जबकि male कैसा एक्स-क्स तो male कैसा homogametic यानि कि वो क्या बना रहा है वन टाइप का gamity बनाएगा एक ही प्रकार का युगमग बनाएगा और ऐसे देखने यह वाली स्तिति यह वाला combination हमें देखने हो कहां मिलता है बहुत सारे some insect कुछ हमें कीट पदंगों में देखने हैं बालता है जैसे butterfly, moth और कुछ vertebrates है कशोरी की जीव हैं जैसे की bird, fish और reptiles के अंदर और कुछ पौधे भी है plant kingdom के अंदर जो हमारे plant kingdom है जैसे की phrygaria aleator इसके अंदर हम यह देखने को मिलता है phrygaria aleator clear की बात चलिए अब हम next देखते हैं तो पहला जो हमारा type था पहला type था हमारा x, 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 y type यह type था न हमारा x, x female and x, 0 male यह x, 0, y नहीं है अपर x, x female and x, 0 female इसे कहते है protein type क्या बोलते है protein type क्या बोलते है protein type क्या बोलते है इसको protein type clear होगी बात वो कहते है in this type deficiency कमी है किसकी one chromosome की in the male अब x, x तो female है लेकिन x, 0 यह 0 मतलब यह absent है तो कहते है deficiency कमी है एक chromosome की male के अंदर तो female तो है homo gametic male का है heterogametic female का है homo क्योंकि इस x है लेकिन यहां का है x, 0 तो male कैसा है heterogametic यानि female का बनेगा two a plus x is giving you a plus x और a plus y समझाईरी बात a plus x और a plus y जबकि male क्या बनाएगा a plus 0 और a plus x इतनी से बात समझागी और इसको भी आप न एक जो यहां पर हमारा पीछे हम ने किया था यह देखो यहां पर जो gamete बनेगा वो a plus x करना उसको a plus x और a plus x जाना क्यों एक ही टाइप का बना बने तो दो लेकिन एक ही टाइप की a plus x और यहां plus मैं लिखना बूल गया हूं और यह a plus x ठीक है इतनी बात समझागी चलिए आगे चलते हैं तो उसने कहा कि female कैसी हमारी homogametic का जो नेक टाइप की है और अगर हम male का देखे त तो a plus zero है और a plus x है तो यह heterogametic type है ऐसा आपको देखने में इस यह ऐसा जो combination है कहां देखने को मिलता है sex chromosome के अंदर grasshopper, squash by ananas, cockroach, ascaris इनके अंदर आपको देखने को मिलता है बात clear होगी आगे देखते है अब है haploid deployed mechanism क्या होता है haploid deployed अगोनी तो क्या क्रिया वीदी होत एक place set of chromosome के तो यह link निधरन है यह कैसे किया जाता है chromosome के set set को देखकर क्या बोल रहा है जो section link निधरन है वो chromosome के set को देखके की दीगे जाता है अगर deployed है two set है तो वह female है और haploid है है तो वह कहा है one set deployed है यानि two set है तो female है और haploid one set ओ एनि one set एक set है तो वह male बनता है यह भी होता है haploid deployed mechanism को भी देखा जाता है इसके धारपी भी आप link निधरन कर सकते हो कहता है कि sex determination haploid deployed mechanism में क्या होता है हम sex के link का निधरन कैसे करते है chromosome के set को देख कर कहता अगर deployed set है वहां पर deployed two end condition है क्या condition है वो कहते है अगर आपके पास two end condition है और एक and condition है two end condition का मतलब क्या होता है दुए गुंछी तवस्ता यानि कि deployed कौनसी condition आपकेoffs और अगर N condition मतलब आपके पास हैपलोइड है कौछे कंडिशन है हैपलोईड यानि की आगूनी तवस्ता तो N का मतलब होता है क्रोमोस्वम नंबर आपके कैसे है फुल है और N का मतलब होता है क्रोमोस्रम आपके पहले से हादे हो गए कितने भी थे वह आदे हो गए एंड में वह क्या होते है डबल होती कंडिशन और एंड में वह हाफ हो जाती है कितनी बास समझा रही है ठीक है चला आगे देखिए तो उसने क्या बोला हो कहरा है कि सेक्स डबलेशन हम सेट के ग्रोमस को देखे लिक सकते हैं और 2 सेट हमारे पास यादि फीमिल और अगर है एक सैट है तो वह मेल बनेगा है ऐसा देखन कहा है मिलता है कहां हुआ进ी ça है क्या है अगर रधर की इंदर देखो तो मेल इंडिवीजल डबलब फ्रॉम अगर आप हनीवी के अंदर नोटिस करोगे न तो जो मेल की जो फार्मिशन होई है मेल जो इंड़िविजल बन रहा जिसे आप ड्रॉन कहते हो वो हमेशा किस से विख्षित होता है एक अनफटलायज अनिशेषित अंड से अन फटलाइज एग से उसकी निर्मान होता है और वो कैसा होता है है अब आपको बता है जब एग ही रह गया वो एग को स्परम मिला ही नहीं तो उसके अंदर तो वो जो स्परम का स्वरों सौरी क्रोमोसों को जो नंबर है वो हाफ ही रहेगा तो वो है प्लाइट है कंडिशन थी जिसमें हम सेक्स का निर्धान कब कर लें फटलाइशन से पहले ही अब आपको पता है कि जो मेल जो इंडिविजल लगों किससे डवलप हो रहा है जो एग अन फटलाइज रहे जिनका नहीं हुआ तो वो पक्का ड्रॉन ही बनेंगे और मेल बनेंगे यह हमें पहले ही पता है तो यह कौनसी कंडिशन रहे परकाए हमने पढ़ेधे थे नैंभी कि दिससरे metres राइक हो सकता है ऑन दाबेस फ geschained Pro-Gamic, Syn-Gamic और Epigamic Pro-Gamic जिसमें Fertilization से पहले पता चल जाए Syn-Gamic जिसमें During the Fertilization पता चले और Epigamic जो Fertilization के बाद जाके हमें पता चलेगा तो कहता है कि इसे हम क्या कहते है यह कैसे होते है Parthinode कैसे होते हैं यह Always Parthinode जिसे कहते है जिसे होता है कि जब भी किसी जीव का निर्मान हो बिना निशेशन की है जाइगाट की फार्मिशन होती है बिना निशेशन की है तो कहता है Fertilize Egg जो Fertilize Egg है वो कैसे होते है Deployed Larva Fertilize Egg यानि कि Deployed Larva यानि Two Uncondition वाले हैं जैसे कि जो Deployed Larva है Feed on Royal Jelly तो क्या बनाएंगे Queen और जो Bee Bread खाते हैं वो क्या बनाएंगे Workers तो दो कहते हैं कि जो Fertilized Egg हो गए एक तो हो गए जो जो नहीं हुए Fertilize वो तो क्या बनेंगे आपके पास Drone Honeybee के अंदर देख रहे हैं और जो Fertilize हो गए एक उनमें भी दो तरीकी का होसता काम जो Fertilize जो एक Fertilize हो गए अब आपके पता है एक वो इस पर मिल गए तो वो Deployed बन गए अब वो Deployed Larva Larva बना Fertilize एक से Larva बना वो Larva कैसा Deployed है Unfertilize रहे तो तो वो Drone बनेंगे Male बनेंगे लेकिन जो Fertilize हो गए जिनमें निशेशन हो गया वो आगे जाके Larva में कनवर्ट हुए वो Larva अगर क्या खाए Royal Jelly Feed on मतलब वो अपने भोजन में Royal है Royal मतलब बहुत अच्छी टाइब की क्या खाए Royal Jelly खाए Honey B के छटे के अंदर तो वो कल को जाके क्या बन जाती है Queen उसे कहते है Fertil यहां पीछे छोपर आएगे Fertil Queen यह निए Fertil को जाओ Queen जो आगे जाके जनरेशन को बनाने में Help करेगी Fertil Queen जो अंडे दे सकती है और जो खाएं Bee Bread जो उसका सिर्फ Bread Bread खाएं Jelly नहीं खा रहे जो जो छटे के अंदर सिर्फ Bread को खा रहे है वो कल को जाके क्या बनेंगे Worker बनेंगे उसके दास बनेंगे Worker बनेंगे मत्वक्की के अंदर और वो कैसे होंगे Strial Female वो कैसे होंगी Strial Female Strial मतलब जो आगे अपने आगे एग्स नहीं बना सकती है आगे अंडे नहीं बना सकती है अपने अंदर ठीक है उनका काम सिर्फ है काम करना ठीक वो आगे जनरेशन नहीं अपनी न्यू जनरेशन को नहीं बना सकती है तो वो कैसे Female होई Strial तो यह female के बूख कहता है जो fertilized egg है जो fertilized egg है तो यह कौन सी condition है? epigenic देखो यह अब यह उपर वाली condition कौन सी है? pro gamic कि हमें fertilization से पहले ही पता है और अगर fertilization हो गया fertilization हो गया उसके बाद अगर उसने jelly खाई, royal jelly तो तो वो क्या बनेगी? fertile queen और अगर उसने bread खाई तो वो क्या बनेगी? strile female तो यह हमें fertilization के बाद तो यह कौन सी condition होगी? epigemic मतला हमें fertilization के बाद पता जाकर पता चलेगा अगर उसने jelly खाई तो तो वो fertile female बनेगी जो आगे new generation बना सकती है ऐसी female बनेगी और अगर उसने bread bread खाई तो वो क्या बनेगी? worker वो भी female worker बनेगी लेकिन वो आगे new generation को नहीं बना सकती वो strile female बनेगी ठीक है? तो fertile और strile का बताला क्या है? fertile का मतला जो आगे जाके जिसके अंदर गून है कि वो आगे next generation को बना सकती है और strile का मतलग क्या हुआ? कि जो आगे वाली generation को नहीं बना सकती तो thank you so much आज हम अपनी दो unit totally complete कर लिए तो अगले हम next अब third unit को start करेंगे thank you so much